गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम शुक्राना गुरु जी। आप जी के सामने बैठकर श्री गुरु नानक देव जी की साखी आपको सुना पा रही हूँ और आप इसे संगत तक पहुँचाने की कृपा कर रहे हैं। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, वाहिगुरु जी, ओम नमो शिवाय, शुक्राना गुरु जी। साखी और चली। तलवंडी से श्री गुरुजी और बाला मर्दाना फिर भाई लालो के घर में आ गए। लालो को अपार प्रसन्नता हुई। पश्चात पाँच दिन निवास करके फिर चल दिए और बंगाल तथा ढाके में जा पधारे। वहाँ कुछ भी खान पान को नहीं मिला। गुरुजी ने कुछ दिन पवन खाकर ही व्यतीत किए। भूख प्यास पर गुरुजी का तो पूर्ण अधिकार था, परंतु मर्दाना भूख से व्याकुल हो कहने लगा, हे गुरुदेव, मैं भूखा मरने लगा हूँ, कृपया मेरा इंतज़ाम करो। गुरुजी ने कहा, इस बूटे को खखड़ियाँ लग रही हैं, जाओ पेट भर खाओ। मर्दाना खखड़ियाँ खाने लगा। गुरुजी ने कहा, भाई मर्दाना, पेट भर कर खाओ, परंतु फिर के लिए जमा नहीं करना। खखड़ियों का स्वाद अमृत जैसा था। मर्दाना भूखा था, खूब खाने लगा। फिर कुछ तोड़कर कपड़े में बांध ली। मर्दाने ने सोचा, ये कल को काम आएंगी। दूसरे दिन भूख लगी तो निकाल कर फिर खाने लगा। खाने के पश्चात हाथ पांव मारने लगा। देखकर गुरुजी हंसने लगे। मर्दाना बोला, मैं मरने लगा हूँ, परंतु आप हंस रहे हैं। गुरुजी ने कहा, मैंने तुम्हें बंद किया था, परंतु तुमने हमारी आज्ञा नहीं मानी। यदि आज्ञा में रहते तो ये अवस्था ना होती। अरे पागल, ये बूटे तो आग के थे। फिर गुरुजी ने स्वयं तोड़ कर दी, जिसके खाने से मर्दाना ठीक हो गया। फिर गुरुजी वहाँ से आगे रवाना हुए। फिर एक राजा के राज्य में पहुँचे, जिस जगह झंडे बाड़ी की चारपाई है, वह समुद्र के टापू में है। उस जगह मर्दाना अवज्ञा करने को तैयार हो गया और कहने लगा, हे गुरुजी, मैं आगे जाने को तैयार नहीं, मुझे अब आप आज्ञा ही दे दो। गुरुजी कहने लगे, मर्दाना, हमारा कथन मान, उस देश में बहुत सी मुसीबतें आने का भय है, इसलिए हमारे साथ ही रहना उचित है। परंतु मर्दाने ने फिर अस्वीकार किया। तब गुरुजी ने बाले से कहा, हे बाला, ये मर्दाना हमारी बात नहीं मानता। अंततगोत्वा मर्दाना गुरुजी की आज्ञा ना मान पीछे को लौट चला। ये कथा भाई बाला सुन रहा था। फिर गुरुजी ने मुझे पूछा कि हे बाला, अब क्या किया जाए? बाले ने कहा, जो कुछ आपकी इच्छा हो वही करो। अब गुरुजी वहीं वन में बैठ गए। जब दोपहर व्यतीत हुई तब गुरुजी ने कहा, हे बाला, मर्दाना एक राक्षस के पंजे में फंस गया है और अब उसे तेल के कड़ाहे में तलना चाहता है। तब बाले मैंने भी मर्दाने को बचाने का आग्रह किया। तब गुरुजी भी उस पर कृपा करने के लिए उठे और उसी ओर चल दिए जिस तरफ मर्दाना गया था। बाले ने पूछा, गुरुजी कितनी दूर जाना होगा? गुरुजी ने कहा कि अभी नौ कोस की दूरी है। मैंने प्रार्थना की कि हे स्वामी, मर्दाना तो इतनी देर तक मारा जाएगा। गुरुजी ने कहा, बाला आंखें बंद करके खोल लो। जब इस प्रकार किया तो तत्क्षण उसी स्थान पर जा पहुंचे जहां राक्षस ने मर्दाने को पकड़ रखा था। गुरुजी कहने लगे, हे बाला, वह तेरे सामने तेल का कड़ाहा है जिसमें मर्दाने को तल कर वह राक्षस खा जाएगा। हमें उचित है कि यह कौतुक हम छिप कर देखें। बाले ने कहा, हे महाराज, आपका यहाँ आना अथवा ना आना फिर तो एक समान ही है। गुरुजी ने कहा, हे बाला, जो कुछ करतार की इच्छा होगी वही होगा, उसकी लीला चुपचाप देखते जाओ। अब उस राक्षस ने मर्दाने को उठाकर तेल के कड़ाहे में जो आग की भांति तप रहा था उसमें फेंक दिया। ईश्वर की लीला, तपा हुआ तेल बर्फ की भांति शीतल हो गया। यह देखकर वह राक्षस हैरान हो गया। गुरुजी को देखकर राक्षस ने कहा, तुम कौन हो? मेरे तेल सर्द होने का कारण तू ही है। गुरुजी ने कहा कि भाई, तू इसे खाता क्यों नहीं? अरे कौड़े राक्षस, तुमको किसकी प्रतीक्षा है? कौड़े ने कहा कि तुम मेरा नाम कैसे जानते हो तथा तुम मेरे वैरी कहाँ से आ गए हो? तब गुरुजी ने नीचे लिखा शब्द उच्चारण किया, मारू महल्ला पंजवां। फूटो आंडा भरम का मने भयो परगास, काटी बेरी पगह ते गुर कीनी बंद खलास। आवण जाण रह्यो तपत कड़ाहा बुझ गया, गुर सीतल नाम दियो रहाओ। जब ते साधु संग भया तਉ ਛੋਡ ਗਏ ਨਿਗਹਾਰ, ਜਿਸ ਕੀ ਅਟਕ ਤਿਸ ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਤਉ ਕਹਾ ਕਰੇ ਕੋਟਵਾਰ। ਚੂਕਾ ਭਾਰਾ ਕਰਮ ਕਾ ਹੋਏ ਨਿਹਕਰਮਾ, ਸਾਗਰ ਤੇ ਕੰਢੈ ਚੜ੍ਹੇ ਗੁਰ ਕੀਨੇ ਧਰਮਾ। ਸਚ ਥਾਨ ਸਚ ਬੈਠਕਾ ਸਚ ਸੁਆਉ ਬਣਾਇਆ, ਸਚ ਪੂੰਜੀ ਸਚ ਵਖਰੋ ਨਾਨਕ ਘਰ ਪਾਇਆ। तब कौड़ा राक्षस गुरुजी के चरणों पर गिर गया, कहने लगा, हे सदगुरुदेव, मैंने बहुत पाप किए हैं, आप मुझे क्षमा करें। गुरुजी ने कहा, हे कौड़ा, यदि तू मर्दाने के चरणों पर गिरकर उसे क्षमा याचना करे तो तुम पापों से मुक्त हो सकते हो। राक्षस ने कहा, मैं आप जी का दास हूँ, जैसे आज्ञा होगी वही करूँगा। राक्षस ने गुरुजी से भोजन के लिए आग्रह किया। गुरुजी कहने लगे, कौड़ा, हमें तो आपकी श्रद्धा का भोजन चाहिए। तब कौड़ा बन बन से बहुत मेवे ले आया और गुरुजी के अर्पण किए। मर्दाने को गुरुजी कहने लगे, हे मर्दाना, ये मेवे खाओ। मर्दाने ने कहा, हे महाराज, मैंने आपकी आज्ञा नहीं मानी, आप मुझ पर अप्रसन्न हैं, इसलिए आप मुझे पहले क्षमा कर दो।
गुरुजी ने कहा, हम तुम पर प्रसन्न हैं। उसने कहा, हे कृपालु, ये मेवा बांट दो, जितना मेरे हिस्से आएगा उतना ही लेना उत्तम है। बाले ने गुरुजी की आज्ञा से तीन स्थान स्थान पर बांटकर एक हिस्सा मर्दाने को दिया तथा एक भाग गुरुजी को अर्पण किया और एक स्वयं लिया। गुरुजी ने अपना भाग कौड़ा को दे दिया। कौड़े ने सर सर स्वीकार करके तत्क्षण अपने मुख में रख लिया। जब गुरुजी का दिया हुआ प्रसाद कौड़े ने खाया, तब उसके हृदय के पटल खुल गए। उसका शरीर परम सुंदर हो गया। बाला और मर्दाना देखकर हैरान हो गए। गुरुजी ने कहा, भाई, हैरान होने की आवश्यकता नहीं, परमात्मा ने मुझे इन लोगों का उद्धार करने की आज्ञा दे रखी है। गुरुजी सात दिन तक कौड़े के यहाँ रहे। फिर चारपाई कौड़े को देकर गुरुजी आगे को रवाना हो गए। साखी और चली। आगे सैंतालीस दिन चलते रहे। एक दिन फिर मर्दाने को भूख ने सताया। मर्दाना बोला, हे महाराज, अब तो चलना भी कठिन हो गया है। गुरुजी ने कहा, धैर्य करो, आगे एक सुंदर नगर आने वाला है। मर्दाना बोला कि हमारे पास तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं है, क्या किसी मुर्दे को बड़े नगर में ले जाओगे? तब गुरुजी ने अपने पाँव से रेत बखेरी तो उसमें एक लाल निकला। मर्दाने को उठाने की आज्ञा हुई। तब मर्दाना बोला, हे महाराज, मैं इस पत्थर का क्या करूं? जब तक पेट में कुछ ना डाला जाए तब किसी बेशकीमत वस्तु को बांधने से कोई लाभ नहीं होता, क्योंकि इस तरह भूख नहीं मिटती। तब गुरुजी ने कहा, हे मर्दाना, ये देखो नगर नजर आने लगा। मर्दाना बोला, नजर आने से क्या है, अभी तीन कोस की दूरी पर है। ये कहकर मर्दाना कुछ उद्विग्न मन हो गया और झल्ला सा हो गया। तब गुरुजी ने कहा, हे मर्दाना, तुम इस नगर का नाम जानते हो? मर्दाना बोला, मैं तो नहीं जानता। गुरुजी ने कहा, अच्छा, बाजार में जाकर किसी जौहरी की दुकान पर ये पत्थर बेचकर पैसे ले आओ। उस नगर का नाम विशंभरपुर है। मर्दाने ने उस पत्थर की कीमत पूछी। गुरुजी ने कहा, जो कोई कीमत कहे मुझे आकर बताना। मर्दाना गया। एक जौहरी ने इस लाल की कीमत तीन पैसे बताई। मर्दाना ने उसकी कीमत तीन पैसे गुरुजी को बताई। गुरुजी ने कहा, भाई, किसी बड़े जौहरी के पास जाओ। उसने कहा, मैं छोटा बड़ा नहीं जानता। गुरुजी ने कहा कि एक जौहरी जिसका नाम सालस राय जौहरी है उसके पास जाओ। अब मर्दाना सालस राय के पास गया। उसने लाल देखकर पहचाना। उस लाल पर लिखा नजर आया कि इस लाल को देखने का मूल्य सौ एक सौ रुपया है। उसने एक सौ रुपया दे दिया और लाल रख लिया। मर्दाना बोला, हे जौहरी, मैं अपने मालक से पूछकर लाल दूंगा। उस जौहरी को स्वीकृत से मर्दाना गुरुजी के पास आया और गुरुजी के आगे सौ रुपया रख दिया। गुरुजी ने कहा कि तुम इसकी कीमत ले आए हो। मर्दाना बोला, उसने दिए, मैं लेकर आ गया। गुरुजी ने कहा, उससे पूछो ये रुपया कैसे दिया है। मर्दाने ने जौहरी से कहा कि आपने ये सौ रुपया कैसे दिया है?
जौहरी ने लाल पर लिखी शर्त सुनाई तथा उसी के अनुसार सौ मुद्रिका देने की बात कही और यह भी कहा, लाल तुम्हारी धरोहर हमारे पास है, ले सकते हो। मर्दाने ने सारी बात गुरुजी को आकर सुना दी। गुरुजी ने कहा, हे मर्दाना, अब तू लाल बेचना चाहता है या नहीं? मर्दाने ने कहा, मैं नहीं जानता। गुरुजी ने कहा, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि ये लाल नहीं, ये तो परमात्मा का नाम है। पहला जौहरी तीन पैसे कीमत देता था, अपितु इसने केवल लाल के दर्शनों का सौ रुपया दे दिया है। मेरे कथन का मतलब ये है कि ईश्वर का नाम एक लाल है, उसे चाहे तू बेच ले और चाहे भूख प्यास सुख दुख आदि सहन करके अपने अधिकार में रख, ये तेरी इच्छा पर निर्भर है। अब मर्दाना इस रहस्यवाद को समझ गया। फिर मर्दाना जौहरी के पास जाकर उसका सौ रुपये लौटा कर और लाल को वापस करने के लिए कहा। और लाल को वापस करने के लिए कहा कि मेरा स्वामी लाल बेचना नहीं चाहता, आप लाल दे दें और रुपए ले लें। उसने कहा, यह सौ तो उस लाल की दिखाई है, ये रुपया और लाल दोनों तुम्हारे हैं। अब मर्दाना लाल और रुपया लेकर गुरुजी के पास आया। तब गुरुजी ने कहा, ये लाल और रुपए लेकर कैसे आया है? तब मर्दाने ने सारी बात बना दी, सुना दी। गुरुजी ने कहा, नहीं, एक बार फिर जाओ और वायदा करो। मर्दाने ने जाकर जौहरी को रुपए वापस लेने को कहा। जौहरी के इनकार करने पर मर्दाना फिर गुरुजी के पास आ गया। इसी प्रकार जौहरी लेता नहीं और गुरुजी भी नहीं लेते थे। मर्दाना बहुत बार इधर उधर गया। अब मर्दाना थक कर घबरा गया और रुपए जौहरी के घर फेंक कर वापस आ गया। इधर जौहरी ने सोचा कि ये रुपए उनके हैं, मुझे नहीं रखने चाहिए। माया ने तो सनकादिक ऋषियों का भी मन विचलित कर दिया था, परंतु ये रुपए लेते ही नहीं। दूसरे मैंने बहुत लाल जीवन में देखे हैं, परंतु किसी पर लिखा हुआ नहीं देखा। यह लाल अजीब ही है, इसके मालक को देखना भी उचित है। उस जौहरी ने अपने नौकर को मर्दाने के पीछे दौड़ाया, कहा कि पता लेकर आओ कि ये लाल किधर को लेकर गया है। नौकर ने नगर के बाहर आकर तीन साधु बैठे देखे। उधर मर्दाना भूख के मारे बेहाल, भूख के मारे बोल नहीं सकता था। गुरुजी सर्वज्ञ थे, सब कुछ जान गए। कुछ ही समय के पश्चात सालस राय भी आ गया। नौकर के सिर पर अनेक वस्तु थीं। सौ रुपया और वस्तु रखकर उसने गुरुजी के चरण छुए। गुरुजी ने कहा, हे भाई, यदि इस लाल को बेचें तब तो ये नजराना भी ले सकते हैं, यदि हमने देना ही नहीं तो फिर ये सौ रुपया क्यों लें? जौहरी ने कहा, हे महाराज, यह तो साधारण लाल है, परंतु आप तो सत्य रूप के लाल हैं, मैं अत्यधिक अचंभे में हूँ। तब गुरुजी ने नीचे लिखा शब्द उच्चारण किया। लालो लाल उपाया लालो लाल दिसन, जिना लाली नेतर माही दूजा नाही चानण। सुन सालस राय तू जौहरी अपना लाल पछा, कूड़े लाल ना गंढ बन अपना साह सिझान। रहाओ। कंकर पत्थर मेल कै नाਉ सदायो साह, बिन सतगुर परे अंध है मूल न बूझे राह।
मेरा मेरा कर संजयो राती अत धे, काई साख न ऊपजी कलर वुठे में। सुन सालस इक बेनंती जो करम प्राप्त होए, नानक एक आराधियै दुख न लागै कोय। अब जौहरी ने गुरुजी से उनका परिचय पूछा और कहा कि हमें अचंभा हो रहा है, हमने अनेक महात्मा जो षट षट दर्शनों के वक्ता होते हैं वे सब देखे हैं, परंतु आपका भेद नहीं जाना जाता, सो कृपया आप ही बताएं। गुरुजी ने कहा, हमारा नाम नानक निरंकारी है, हम निरंकार देश के हैं तथा हमारा भेष भी निरंकार को देखा है। तब गुरुजी ने मारू राग में शब्द उच्चारण किया। मारू महल्ला पहला। बिमल मझार बसस निर्मल जल पदमन जावल रे, पदमन जावल जल रस संगत संग दोख नहीं रे। दादर तू कभे न जानस रे, पखस सिबाल बसस निर्मल जल अमृत न लखस रे। रहाओ। बस जल नित न वसत अलियल मेर चचा गुन रे, चंद कुमुदनी दुरहु दूरहु निवसस अनुभव कारण रे। अमृत खंड दूध मधु संचस तू बन चातुर रे, अपना आप तू कबहू न छोड़स पिसन प्रीत ज्यो रे। पंडत संग बसे जन मूरख आगम सास सुने, अपना आप तू कभू न छोड़स स्वान पूछ ज्यो रे। इक पाखंडी नाम न राचे इक हर हर चरणी रे, पूरब लिखिया पावस नानक रसना नाम जप रे। ये सुनकर जौहरी बोला, आप ये रुपए लेकर मुझे कृतार्थ करो। गुरुजी ने कहा, ये रुपए आप ही को रखने उचित हैं। हम तो साधु हैं, रुपए आप ही को शोभा देते हैं, हमें नहीं। उसने कहा, ये मेवा पकवान तो स्वीकार करो। गुरुजी स्वीकार नहीं करते थे, परंतु मर्दाना मौन धरे बैठा था। मन में कहता, गुरुजी मान ले तो अच्छा है, मुझे भूख लग रही है। तब गुरुजी ने राग मारू में शब्द उच्चारण किया। राग मारू महल्ला पहला। प्रीत पकवान जो भोजन करिए लुच्ची लोचा पूरी, मिठाई रसना रस कस बोले ता मन रहे हजूरी। रहाओ। सुन सालस तू भाई मेरा, समझ पवी ता होए निबेरा। सेवा मिलन तुम्हारा कहिए सत के बागे जोड़े, सावन आए अघाए सोए जो इन ते मन तोड़े। फिर जौहरी के नौकर ने गुरु चरणों पर प्रणाम किया। तब गुरुजी उस पर बहुत प्रसन्न हुए। तब गुरुजी ने कहा, हे मर्दाना, प्रसाद पा लो। मर्दाना तो यही चाहता था, उसने भोजन ले लिया। तब गुरुजी के आगे हाथ जोड़कर अरदास करके कहा, हे महाराज, क्या आज्ञा है? गुरुजी ने कहा, हमने तुम्हारे लिए सालस राय को यहाँ बुलाया है। तब मर्दाना प्रसन्न होकर खाने लगा। गुरुजी ने शब्द उच्चारण किया। उत्तम जन्म सो सालस कहियै, नीच नारायण पावो। लोभ लहर ते तेई छूटे, सात संगत गुण गावो। सुन सालस इस गोला तेरा, आप नारायण माना। नानक भगत संग मिल ऊंचे पद ठहराना।
सालस राय ने प्रार्थना की कि आप मेरी मुक्ति करो। गुरुजी ने कहा, यदि तुम अपने इसी नौकर के चरणों पर गिरो तो भव सागर को पार करोगे। सालस ने कहा, जैसे आप आज्ञा दें मैं उपस्थित हूँ। ये कहकर सालस ने पैर पकड़ लिए। नौकर को कहा कि तुम मुझे पार करने के लिए इनको लाए हो। गुरुजी सालस राय के ऊपर भी प्रसन्न हुए और एक सिरोपा दिया जो सालस राय ने अपने शीश पर बांध लिया। बस उस जौहरी के हृदय के पटल खुल गए और उसे एक पवित्र शब्द भी प्राप्त हुआ। शब्द सतगुर दाता नाम का दीनो खोल कपाट, इक्को वणजा वणजया बहुड़ ना आवे काट। सतगुर नानक पूरा बचन का सूरा रहाओ। अगम निगम बिखोवै ता खोलै नेत्र अनंत। जगत वणजारा सगल है सा एक भगवंत। वणज हमारा सतगुर पूंजी हमारी नाम, आठ पहर तुन लाग रहे सोए हमारे काम। सालस बिनवै बेनंती तुम सुन लेहो करतार, कच्चा रंग उतार के चाड़ो रंग अपार। राग बिलावल शब्द गुरु नानक जी उच्चारण किया। गुरु शब्द निधान है मनमुख आवा गौण, लख जूनी परमायो फिर पावेगा पौन। तेरा निर्मल हीरा नाम है कोई परखे परखणहार रहाओ। बेदी अंत न जाणिया पढ़ पंडित विचार। बेड़ा हर का नाम है जिस चढ़ उतरै पार। अजन पाए सबको देखण विच विनाश, जिन लोयण जग देखियै सो लोयण परगास। कंचन कंचन होया नानक तरे अपार। जंदरा खोला कोठड़ी जन नानक धर्म द्वार। तब गुरुजी ने अधर के नौकर पर और सालस राय पर अपनी अपार कृपा की। फिर आपने फरमाया कि ये चारपाई हमारी ओर से है तथा हमने ईश्वर नाम का तुम्हें दान दिया है। हे सालस राय, जब तक तुम्हारा जीवन है तब तक इस मंजी के तुम अधिकारी हो तथा तुम्हारे पीछे ये तुम्हारा नौकर अधिकारी होगा। असल में इस मंजी का अधिकारी तो यही तुम्हारा चाकर है। हमने तुम्हारा कुछ पक्ष लेकर प्रथम अधिकारी तुमको नियत किया है, पश्चात नौकर को। तुम्हारी संतान इसकी अधिकारी नहीं होगी। अब तुम्हारी शेष आयु दो वर्ष सात महीने है, इसलिए तुमको पहला अधिकारी बनाया है। उस करतार की इच्छा है। हे सालस, जो ईश्वरीय आज्ञा मानते हैं वही उत्तम पुरुष परम पद को प्राप्त करते हैं और उनकी ही संसार में पूजा होती है। चतुर जौहरी सच्चे लाल को रख लेते हैं और झूठे को त्याग देते हैं। इसी प्रकार संत लोग उत्तम पुरुषों की पहचान करते हैं तथा उन पर कृपा दृष्टि करते हैं। आयु थोड़ी का परम पुरुष विचार नहीं करते। हम सत्य कहते हैं कि तेरा आवागमन छूट गया है, अब तू शरीर त्याग कर मुक्त हो जाएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु।